Hello friends, Lattu Arya fashion designer में आपका बहुत बहुत स्वागत है। तो आज की इस वीडियो में मैं आपके लिए बहुत ही ब्यूटीफुल सा स्लीव डिजाइन लेकर के आई हूँ, जो हम बनाएंगे। देखिए थ्री फोर्थ जो स्लीव की लेंथ होती है उस तक हम इसको बनाएंगे, ठीक है। तो पहले आप बाजू की जितनी cutting जैसे करते हो वैसे आपको बाजू की cutting कर लेनी है। बहुत ही आसान सा डिजाइन है ये जो हम बनाएंगे और एक कुछ नया करने की कोशिश मैंने इस वीडियो में की है। होप I आप सबको पसंद आएगा। प्लीज एक वीडियो को एक लाइक और शेयर जरूर कर दीजिएगा। अगर चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले देखिए मैंने यहाँ पर बाजू की cutting कर ली है। इसी तरह से आपको भी cutting कर लेनी है, जिस तरह से भी आप cutting करते हो। और यहाँ पर आपको कुछ पीसेस दिख रहे होंगे। ये देखिए, ये मेरा नीचे मोरी के लिए जो फोल्ड के लिए मैंने रखा है डेढ़ इंच, वो आ, मैंने निशान यहाँ पर मार्क लगाया हुआ है। और साथ में देखिए हमें डिफरेंट कलर के स्क्वायर पीसेस चाहिए। इनकी लंबाई मैं आपको बता देती हूँ, लंबाई चौड़ाई बिल्कुल बराबर इनकी होनी चाहिए। कुछ हमें सेम कलर के चाहिए, कुछ डिफरेंट कलर के चाहिए जिनसे हम डिजाइनिंग बनाएंगे। तो इन स्क्वायर पीसेस की लंबाई और चौड़ाई मैं आपको बता देती हूँ। इनकी लंबाई और चौड़ाई मैंने रखी है सवा तीन इंच। आप तीन इंच भी इनको रख सकते हो। देखिए तीन इंच ही, सवा तीन इंच ही सेम कलर का है और सवा तीन इंच ही मैंने डिफरेंट कलर का यहाँ पर लिया हुआ है। तो पहले तो इनको साइड में रख देंगे। सबसे पहले हम इनको साइड में रख देंगे इस तरह से। इनका हम बाद में डिजाइन बनाएंगे। सबसे पहले तो जो हमने मोरी ली है उसको हम फोल्ड करेंगे अपनी स्लीव की। इसको आप ट्राउजर के बॉटम पर भी बना सकते हो इस design को, ठीक है। और आप चाहे तो इसको नेक के ऊपर भी बना सकते हो। तो सबसे पहले देखिए हम इसको फोल्ड करेंगे। जितना हमने मार्जिन रखा है नीचे उसको हम फोल्ड कर लेंगे। पहले यहाँ पर फोल्ड करेंगे और इसको हम पहले सिलाई लगा लेंगे। कच्ची सिलाई मैं यहाँ पर लगाऊंगी क्योंकि बाद में मुझे तुरपाई करनी है, तो इसको मैं अभी कच्ची सिलाई ही लगाऊंगी। आप चाहे तो यहाँ पर पक्की सिलाई भी लगा सकते हो, ठीक है। तो सबसे पहले आप ये सिलाई लगा लीजिए। तो ये देखिए ये हमने फोल्ड यहाँ पर कर लिया है। ठीक है, ये फोल्ड हमने कर लिया है, इसको हम साइड में रख देंगे। अब सबसे पहले हम देखिए स्क्वायर पीसेस लेंगे। जो डिफरेंट कलर का है वो हमने पहले लेना है। ये वाला हम पहले लेंगे। अब इसको देखिए हम इस तरह से मिलाएंगे, इसको कॉर्नर से कॉर्नर मिलाएंगे। एक हमने देखिए इसको ट्रायंगल की शेप दे देनी है, एक ये शेप दे दी। अब इसके बाद इसको इस तरह से रखना है। ये देखिए कॉर्नर से एक कॉर्नर से मोड़ेंगे इसको इस तरह से और इसको फोल्ड करते जाएंगे। ये देखिए इस तरह से हमने इसको फोल्ड कर लेना है।
ये देखिए कुछ इस तरह से हमने इसको फोल्ड करना है। तो देखिए इसको हमने इसी तरह से दबा के रखना है। अब हमने ये जो दूसरे सेम कलर का जैसे हमारे बाजू का कलर है उसी तरह के हमने जो स्क्वायर पीसेस काट के रखे हैं उसको भी हम पहले देखिए इस तरह से फोल्ड करेंगे, फिर इसको फिर से एक बार फोल्ड करेंगे सेंटर से, तो इसका ये ट्रायंगल बन जाएगा। ये देखिए इस तरह से इसका ट्रायंगल बन जाएगा। अब ये जो हमने फोल्ड करके रखा हुआ है, जो हमने सर्कल की शेप में, बड की शेप में जो डिजाइन बना के रखा है, इसको हमने बिल्कुल इसके सेंटर पर रखना है। इस तरह से देखिए हम इसके सेंटर पर इसको रखेंगे, ठीक है, इस तरह से रखेंगे इसको। अब यहां से इसके एक कॉर्नर को सेंटर पर लाएंगे और इसके दूसरे कॉर्नर को भी हमने सेंटर पर इस तरह से लाना है। तो ये देखिए लीफ की शेप हमारी बन जाएगी। ये देखिए इस तरह से लीफ की शेप बन जाएगी और उसके बीच में से बड की शेप बनेगी। तो यहां से अब हम इसके ऊपर सिलाई चढ़ाएंगे। ये इसी तरह से हमने सारे बनाने हैं ये, और इसके ऊपर सिलाई लगाते जाना है। फिर से देख लीजिए एक बार, मैं आपको फिर से दिखा देती हूँ। देखिए एक बार हम इसको इस तरह से सेंटर पर इसके कॉर्नर से कॉर्नर में लाएंगे। अब इसको हम फोल्ड करेंगे। ये नीचे की तरफ आपको थोड़ा सा रखना है इस तरह से, फिर इसको फोल्ड करते जाना है। ये खुद ब खुद ही शेप ले लेगा। ये देखिए इस तरह से, और ये कुछ इस तरह से हमारी बड बन जाएगी। अब हमने लेना है सेम कलर का जैसा हमारा बाजू है और उससे हमने एक ट्रायंगल बनाना है। ये देखिए ट्रायंगल हमने बना लिया। अब इस बड को हमने रखना है इसके सेंटर पर और ये एक कॉर्नर को इस तरह से सेंटर पर लाएंगे, फिर दूसरे कॉर्नर को भी सेंटर पर लाएंगे, ठीक है। तो ये लीफ की शेप बन जाएगी और बीच में आपकी बड ये बनेगी। अब यहां से हम सिलाई लगा देंगे। तो सारे हमने इसी तरह से प्रिपेयर करने हैं। तो अब देखिए ये हमने बना करके तैयार कर लिए हैं। ये देखिए सारे हमने बना करके तैयार कर लिए हैं। अब इनमें जो भी एक्स्ट्रा मार्जिन है वो हम कट कर लेंगे। देखिए इस तरह से। तो अब देखिए सारे हमने ट्रिम कर लिए हैं। ये देखिए सारे हमने ट्रिम कर लिए हैं। अब इनको हम लगाएंगे अपने स्लीव के ऊपर। तो उसके लिए देखिए जो हमारी मोरी है उसके ऊपर हम ये लगाएंगे। इनको अंदर इस तरह से रखेंगे, ये देखिए इस तरह से रखेंगे और इनको लगाते जाएंगे। अंदर की तरफ को हमने इसको रखना है और इस तरह से इनको लगाते जाना है। इस तरह से हम इन सबको लगाएंगे।
इस तरह से फिर इसके ऊपर सिलाई लगाते जाएँगे। आगे तक हमने सारे इसी तरह से लगा लेने हैं। आप स्पेस जितना भी रखना चाहते हो बीच में, अगर आप थोड़ी दूरी देना चाहते हो तो आप थोड़ी दूर दूर भी रख सकते हो। अगर आप जैसे देखिए यहाँ पर इनमें क्वार्टर इंच का डिस्टेंस होगा बीच में, आप इस तरह से भी रख सकते हो, तो थोड़ा डिस्टेंस ज़्यादा भी आप इसमें रख सकते हो। सो फाइनली देखिए हमने ये डिज़ाइन यहाँ पर बना करके प्रिपेयर कर लिया है। देखिए कितना प्रिटी लग रहा है ये। सिलाई को मैं भी निकालूंगी, इसके जो ऊपर वाली सिलाई है इस पर मैं तुरपाई करूंगी। तो देखिए आप इसको देखिए हाफ स्लीव पर या ब्लाउज की जो स्लीव होती है आप उसके ऊपर भी बना सकते हो, बहुत ही ब्यूटीफुल लगेगा डिज़ाइन और एकदम यूनिक डिज़ाइन है ये। सो थैंक्स फॉर वॉचिंग, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।